नमस्कार, धरम टीवी में आपका स्वागत है आज हम बताने जा रहे हैं कि अनन्त डोरी में चौधे गांठ क्यूं बांधी जाती हैं? आखिर क्या है अनन्त में बंधी चौधे गांठों का राज? दरसल भाद्रपद के शुकल पक्ष की चतुरदशी को अनन्त चतुरदशी का वरत किया जाता है इस दिन अनन्त के रूप में हरी की पूजा होती है पुरुष दाएं तथा स्थियां बाएं हाथ में अनन्त धारण करती है अनंत राखी के समान, रूई या रेशम के कुमकूरंग में रंगे धागे होते हैं और उनमें चोधे गांट होती हैं इन्ही धागों से अनंत का निर्माण होता है, ये व्यक्तिगत पूजा है, इसका कोई सामाजिक धार्मिक उत्सव नहीं होता है हरी की पूजा करके तथा अपने हाथ के उपरी भाग में या गले में धागा बांध कर या लटका कर जिस पर कोई भी पवित्र विश्णू मंत्र पढ़ा गया हो, व्रती अनंत व्रत को पून करता है यदी हरी अनंत हैं, तो चौधे गाठें हरी द्वारा उत्पन्द चौधे लोकों की प्रतीक है अनंत चतुरदशी पर कृष्ण द्वारा युदुष्ठर से कही गई कॉंडिन्य एवं उसकी स्त्री शीला की गाथा भी सुनाई जाती है कृष्ण का कथन है कि अनंत उनके रूपों का एक रूप है और वे काल है जिसे अनंत कहा जाता है अनंत व्रत चंदन, धूब, पुष्प, नैवेद्य के उपचारों के साथ किया जाता है इस व्रत के विशे में कहा जाता है कि व्रत 14 वर्षों तक किये जाएं तो व्रती विश्णू लोग की प्राप्ति करता है इस दिन भगवान विश्णू की कथा होती है उसमें उदे तिथी ली जाती है पूनिमा का सहयोग होने से इसका बल बढ़ जाता है यदि माध्यान तक चतुरदशी हो तो जादा बेहतर है जैसा कि इस व्रत के नाम से प्रतीत होता है कि ये दिन उस अंत ना होने वाले स्रिष्टी के करता भ्रम्मा की भक्ति का दिन है इस व्रत की पूजा दोपहर में की जाती है अनंत चतुरदशी पर्व जानिये कैसे करें व्रत और पूजन भादरपद शुक्ल चतुरदशी को अनंत चतुरदशी का व्रत किया जाता है भगवान सत्य नारायन के समान ही अनंत देव भी भगवान विशुनु का ही नाम है यही कारण है कि इस दिन सत्य नारायन का वृत और कथा का आयोजन प्राय किया जाता है जिसमें सत्य नारायन की कथा के साथ अनंत देव की कथा भी सुनी जाती है इस वृत में अनंत की चौधे गांठें, चौधे लोकों की प्रतीक मानी गई है उनमें अनंत भगवान विद्यमान है आईए जाने कैसे करें पूजन प्राथैकाल स्नानाध नित्य कर्मों से निवरत होकर कलश के स्थापना करें कलश पर अश्ट दल, कमल के समान बने बरतन में कुश से निर्मित अनंत की स्थापना की जाती है इसके आगे कुमकुम केसर या हल्दी से रंकर बनाय हुआ कच्चे डोरे का चौधे कांठो वाला अनन्त भी रखा जाता है पुष्के अनन्त की वंदना करके उसमें भगवान विश्णु का आववाहन तथा ध्यान करके गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, आज से पूजन करें तथ पश्षात अनन्त देव का ध्यान करके शुद्ध अनन्त को अपनी दाहिनी भुजा पर बांध लें ये डोरा भगवान विश्णु को प्रसन्न करने वाला तथा अनन्त फल देने वाला माना गया है ये व्रत धन पुत्रादी की कामना से भी किया जाता है इस दिन नए डोरे के अनन्त को धारन करके पुराने का त्याग करना चाहिए इस व्रत का पारण भ्रहमन को दान करके करना चाहिए इस मंत्र से बांधें अनन्त की डोरी अनंत चतुरदशी का व्रत करने के लिए व्रती को सुभैस नान करके व्रत करने का संकल्प लेना चाहिए शास्त्रों में अनंत चतुरदशी का पूजन किसी भी नदी सरोवर के किनारे करने का विधान बताया गया है अगर ऐसा ना हो तो घर में पूजा ग्रह के पास पूजा ग्रह में कलश इस्थापित करें और शेश नाक की शैया पर लेटे भगवान विश्णू की मूर्ती या चित्र रखें उसके बाद 14 गांठों से बंदा हुआ डोरा यानी सूत्र रखें उसके बाद ओम अनन्ताय नमहा मंत्र से भगवान विश्णू तथा अनन्त सूत्र को शोडशो पुचार विधी से पूजा करें पूजा करने के बाद अनन्त सूत्र का मंत्र पढ़कर पुरुष अपने दाहिने हाथ पर और इस तरी अपने बाहे हाथ पर बांध लें अनन्त सूत्र का मंत्र इस प्रकार है पूजा पाठ के बाद व्रहमन को भोजन कराएं और सपरिवार प्रसाद गरहन करें पूजन के बाद व्रत कथा अवश्य पढ़ें या सुने क्योंकि माना जाता है कि बिना कथा पढ़े व्रत सम्पून नहीं होता और उसका फल नहीं मिलता आज के लिए बस सितना है आप हमेश्य मुस्कुराते रहें नमस्कार धर्म और संस्किति से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें धर्म.tv और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के आइकन पर क्लिक करें करें करें